Very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन केयर सिक्स में। और आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे आगामी जो उनहत्तरवीं बीपीएससी परीक्षा होने वाली है उसके परीक्षा के पैटर्न के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों अड़सठवीं बीपीएससी का जो परीक्षा कल संपन्न हो गया है, अब आपका इसका जो रिजल्ट है वो आएगा 24 मार्च को, इसके बारे में जानकारी देंगे। और एक अपडेट और है यहाँ पर कि इस परीक्षा को लेकर कि कट ऑफ क्या जाएगा और कितना कट ऑफ जा सकता है इस परीक्षा को लेकर, तो उसके बारे में हम यहाँ पे इस वीडियो में चर्चा करेंगे। थोड़ा सा आपको एक हिंट और दे दें यहाँ पे, आगामी परीक्षाओं की तैयारी जो छात्र कर रहे हैं बिहार बीपीएससी और या फिर बिहार दरोगा के इस बैच को लेकर जो जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ जुड़ जाइए। कल से 14 तारीख से यहाँ पे आप लोग का इन पुस्तकों से जो है प्रैक्टिस सेट करवाना शुरू कर दिया जाएगा। आज आप लोग को होमवर्क भी मिल जाएगा और होमवर्क ग्रुप में आप लोग जुड़ जाइएगा चौदह तारीख से। और जुड़ने के लिए आपको इस दिए गए नंबर पे 199 का ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, आप लोग जल्दी से यहाँ पे पेमेंट करके जुड़ जाइए और आप ग्रुप में जुड़िएगा, वहाँ पे टास्क मिलेगा और दूसरे ग्रुप में आपका क्यूज करवाया जाएगा। और जिनका जो है करंट अफेयर का सीरीज एक तारीख से लेकर ग्यारह तारीख का छूटा हुआ है, हमने होमवर्क ग्रुप में जो है पूरा बोर्ड शेयर कर दिया है। आप उन बोर्ड के जरिए आप अपना खुद का टेस्ट दे सकते हैं और जज कर सकते हैं कि कितना उत्तर हमने सही कर, कर रहे हैं अभी करंट अफेयर में। तो कल का जो टास्क होगा वो आपके सामान्य ज्ञान सब्जेक्टिव से होगा लूसेंट के और एनसीईआरटी सार संग्रह के, जो कि 12 बजे होगा। और सुबह करंट अफेयर साढ़े सात बजे होगा। और यहाँ पे आपको बता दें कि एडुटेरिया का जो है चैप्टर हम लोग दे रहे हैं एक और दो, जो कि आपको शाम पाँच बजे होगा। तो ये कल चलेगा और उसका होमवर्क जो है आपको होमवर्क सीरीज के ग्रुप में देखने को भी मिल जाएगा, पीडीएफ वहाँ पे शेयर कर दिया जाएगा। तो चलिए आप लोग जल्दी से जुड़िए यहाँ पे। तो दोस्तों ये जो कट ऑफ सिनारियो मैंने आपके सामने रखा है, ये कट ऑफ सिनारियो उन हज़ार बच्चों का लिया गया है जो यहाँ पे वोटिंग किए हैं, यानी कि वो बताए हैं कि इतने क्वेश्चन सही कर रहे हैं, इतना गलत हो रहा है एक्यूरेसी के साथ जो भी आपने बताया है उसके आधार पे। और ये जो है जनरल की अगर हम बात करें मेल कैटेगरी में तो ये 92 प्लस यहाँ पे अगर हम देखें 92 प्लस होगा या इससे कम नहीं होगा, इससे ज़्यादा भी नहीं होगा, लेकिन पर 90 से 90 92 से जो है ये आंकड़ा कम भी हो सकता है, माइनस टू भी यहाँ पे मैंने लिखा है। तो आपका मेल कैटेगरी में अगर आपने 90 प्लस उत्तर किए हैं या फिर 95 तक का स्कोर किया है आपने इस एक्यूरेसी में, तो आपका स्कोर यहाँ पे आ रहा है, रिजल्ट आप मेंस की तैयारी में लग सकते हैं। वहीं महिलाओं को लेकर हम बात करें अगर तो सतासी आया है यहाँ पे, जो कि आपने वोटिंग किया उसके आधार पे, तो सतासी प्लस टू ऊपर नीचे ले लीजिएगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो 92 के आसपास जो है महिलाएं वो यहाँ पे अगर आप जो है वो तैयारी कर सकती हैं, अगर आपका सेफ स्कोर है इतना, यानी एक्यूरेसी में आपने इतना बनाया है तो। ओबीसी के मेल कैटेगरी की बात करें तो ये जो वोटिंग के जरिए आया है वो अट्ठासी प्लस माइनस टू है, यानी कि अट्ठासी भी हो सकता है, नब्बे भी हो सकता है। और यहाँ पे महिलाओं के लिए 85 प्लस माइनस टू है यहाँ पे। ये आपका कट ऑफ है जो कि आप लोगों ने ही बताया है, आप लोग के जरिए ही अपडेट किया गया है, ठीक है। बट यहाँ पे अगर मैं जज करूँ तो ओबीसी की मेल कैटेगरी की बात करूँ तो ये बानवे प्लस माइनस टू हो सकता है यहाँ पे। और अगर फीमेल की बात करूँ तो 84 प्लस माइनस टू ले लीजिएगा, है ना। तो प्लस माइनस टू यहाँ पे 84 में अगर आपने महिलाएँ की हैं ओबीसी में मेरे ख्याल से तो आपका स्कोर हो रहा है यहाँ पे, आप मेंस की तैयारी में लग सकती हैं। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करें तो जो वोटिंग के आधार पे आप लोगों ने दिया है 80 प्लस माइनस टू जो है यहाँ पे स्कोर आ रहा है जिनका तो सेफ स्कोर में है, और 77 प्लस माइनस टू जो है महिला जो है वो सेफ स्कोर में है। तो मेरे ख्याल से अगर आप यहाँ पे अगर तैयारी कर रही हैं तो 93 में है अगर आप, तो आप जो है मेल कैटेगरी में हैं तो यहाँ पे मेंस की तैयारी में लग सकते हैं। और जो महिलाएँ हैं, जो महिला कैटेगरी है वो एट्टी एट्टी फाइव के आसपास हैं, अगर प्लस माइनस में ऊपर नीचे दो नंबर ले लीजिएगा तो यहाँ पे आप इसकी तैयारी में लग सकती हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की। एस सी कैटेगरी के छात्र जो वोटिंग के जरिए यहाँ पे आपका कट ऑफ जारी किया गया है ये पचहत्तर प्लस माइनस टू है और महिलाओं के लिए सत्तर प्लस माइनस टू है। अगर मैं बात करूँ अपने चैनल के कैटेगरी को लेकर देखूँ अगर, तो आप लोग का जो कट ऑफ सिनारियो है एस सी मेल में जो है 85 और या फिर एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। और महिला की बात करूँ यहाँ पे तो पचहत्तर प्लस जो है प्लस माइनस टू जो है आप ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका महिला कैटेगरी एससी को लेकर। एसटी कैटेगरी में बात करूँ जो कि वोटिंग के आधार पे आप लोगों ने किया है तो 87 और महिला महिलाओं की बात करें तो 84, ये प्लस माइनस टू ऊपर नीचे ले सकते हैं आप लोग कट ऑफ सिनारियो इसका। वहीं पे अगर मैं अगर अपने चैनल की बात करूं तो एसटी कैटेगरी में अगर जब आप आवेदन किए हैं तो 88 प्लस और यहाँ पे महिला है तो 80 प्लस जो कि अगर आपने स्कोर किया है तो सेफ स्कोर में है, आवेदन कर मतलब मेंस के लिए आप लोग जो है यहाँ पे प्रिपेयर कर सकते हैं। ईबीसी के लिए बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे मेल कैटेगरी की बात करें, चूँकि यहाँ पे कैटेगरी में इनको रिलैक्सेशन भी मिलता है तो 88 यहाँ पे है और बिल्कुल ईबीसी के लिए मैं यहाँ पे 88 ही रखूँगा अपने भी चैनल का भी यहाँ पे अपडेट, ठीक है। चलिए वहीं मैं अगर ईबीसी फीमेल कैटेगरी की बात करूँ तो 83, तो यही स्कोर हमारा भी यहाँ पे रहेगा चैनल का, तो आप लोग इस स्कोर में बिल्कुल सेफ है यहाँ पे। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे दोस्तों बीसीएल कैटेगरी की, जो कि महिला कैटेगरी का है, तो 83 प्लस माइनस टू ऊपर नीचे लेके चल सकते हैं आप लोग। तो ये अगर सेफ स्कोर है आपकी वोटिंग के जरिए और जो हमने आपको ये अपना दिया इस माध्यम से जो है आप लोग यहाँ पे अपना तैयारी मेंस का कर सकते हैं। तो ये तो हो गया कट ऑफ का सिनारियो, लेकिन अब बात होगी कि रिजल्ट कब आएगा आखिर इसका। तो रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा आपको 24 मार्च को ये परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। और अड़सठवीं बीपीएससी के माध्यम से जो आपका परीक्षा हुआ है शांतिपूर्ण तरीके से हुआ। आयोग अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने बताया कि साढ़े तीन लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए परीक्षा में, मतलब लगभग साढ़े चार लाख लोगों ने फॉर्म भरा था और ये साढ़े तीन लाख छात्र यानी कि उपस्थिति 80 परसेंट से भी ऊपर रही है। तो परिणाम यहाँ पे 24 मार्च तक जारी कर दिया जाएगा। मुख्य परीक्षा का आयोजन जो है 12 मई को किया जाएगा। संभावित है इस डेट में एग्जाम लेकिन ले ही लिया जाएगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। और अगर हम बात करें नए एग्जाम की, यानी कि उनहत्तरवीं बीपीएससी की, तो जो भी छात्र अगर इस परीक्षा में अगर लगता है उनको कि सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं तो आपके लिए भी डेट टारगेट दे दिया गया है। 30 सितंबर को आपका टेस्ट होने जा रहा है और ये कॉमन टेस्ट होगा उन परीक्षाओं के लिए जो कि उनहत्तरवीं बीपीएससी के अलावा यहाँ पे सीडीपीओ या एपीओ या फिर ऑडिटर के पोस्ट जैसे इनका एग्जाम जो कॉमन एग्जाम होता है सेम सिलेबस के आधारित, वो एग्जाम आपका तीस सितंबर को लेने की घोषणा भी यहाँ पे अतुल प्रसाद जी ने कर दिया है। अब यहाँ पे क्या होगा इसमें जब आप एग्जाम देंगे तो हर एक आवेदन की श्रेणी के लिए आपको टिक लगाना होगा, पदों के लिए अलग-अलग टिक करने होंगे और रिजल्ट के लिए भी अलग आपका मेधा सूची बनाया जाएगा। क्योंकि जो भी उसका रिजल्ट आएगा, चाहे एपीओ का है, चाहे सीडीपीओ का है, चाहे ऑडिटर का है, उसका अलग रिजल्ट जारी किया जाएगा। उसका मेन्स एग्जाम भी आपका अलग लिया जाएगा। अब वैकेंसी मिलने पर विभागवार जो है आपका मेधा सूची बना के आपको तैयार करके दिया जाएगा ताकि उसका मेन्स एग्जाम आप दे सकेंगे। तो ये पीटी का सिनारियो हो गया आने वाले एग्जाम को लेकर। तो देखिए आयोग जो है बड़े बदलाव कर रही है और आप चीज़ों, इन सभी चीज़ों को लेकर कि ये सारी चीज़ें होती रहे ऐसे और बिल्कुल पारदर्शिता बढ़ती जा रही है सारी चीज़ों को लेकर यहाँ पे। तो आप लोग भी यहाँ पे आप अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि अगर ये साल आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, आने वाले समय में इलेक्शंस भी हैं, बहुत सारी वैकेंसीज अलग-अलग विभाग से निकलेंगे भी। तो ये तो हो गया, तीस सितंबर के लिए तैयार रहिए। ये हमने आपको यहाँ पे अपडेट कर दिया। आप लोग हमारे साथ जुड़िए हमारे वाई टी एजुकेशन टेलीग्राम पे, जहाँ पे रोज ग्यारह बजे फ्री मॉक टेस्ट आप लोग को दिया जा रहा है। तो इस मॉक टेस्ट में भी आप लोग पार्टिसिपेट करें, हिस्सा बनिए। और परीक्षा केंद्र को लेकर यहाँ पे जो विकल्प दिया जाएगा, आगामी जो इतनी परीक्षाएं होंगी, शहर चुनने के लिए भी विकल्प आपको दिया जाएगा कि आप अपने हिसाब से अपना विकल्प चुनिए, है ना। ऐसा नहीं कि आप दूर दराज के क्षेत्रों में आपका जो है सेंटर नहीं भेजा जाएगा। तो ये भी एक अपडेट है यहाँ पे। महिला और दिव्यांग को उनको नज़दीकी सेंटर देने का प्रयास किया जाएगा, ये आपका यहाँ पे अपडेट कर दिया गया है। तो यही सारी बातें आज के इस न्यूज़पेपर में अपडेट भी किया गया है। और आप लोग के लिए एक जीके का न्यूज़ ये है कि 12 ऐसे राज्य हैं जहाँ पे राज्यपाल बदले गए हैं। 12 नहीं, एक्चुअली ये 13 राज्य हैं जहाँ पे राज्यपाल की फेर बदली हुई है, जिनमें बिहार की अगर बात करें, फागू चौहान जो है मेघालय के अब यहाँ पे गवर्नर बन चुके हैं। और अर्लेकर जो कि यहाँ पे आपको बता दें कि राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर इनका नाम है, ये बने हैं बिहार के नए राज्यपाल। और मैं इनकी सूची भी दे दूंगा आपको टेलीग्राम पे कि कौन-कौन से नियुक्त हुए हैं। तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको जरूर थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। इस पीडीएफ को मैं आपको शेयर भी कर दूंगा अपने टेलीग्राम पे। तो अभी के लिए तो इस वीडियो में इतना ही। ये कट ऑफ का सिनारियो था, EXAM DATE बता दिया हमने उनहत्तरवीं बीपीएससी का। प्रश्न का लेवल जो है बहुत ही कठिन था, इसलिए कट ऑफ का सिनारियो जो है इतना ही जाएगा। और मैंने अगर आपको आंसर की देखना है इसका, तो मैंने कल एक वीडियो के माध्यम से और एक पीडीएफ के माध्यम से आपको शेयर भी कर दिया है अपना जो आंसर की है वो टेलीग्राम पे आप जाके वहाँ से चेक भी कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।